हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी ccmn counselling को पार्टिसिपेट कर रहे थे और आपने NIT Tirchy या NIT Allahabad को फ्रीज कर दिया है, यानी कि आप आगे स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं, अगर आप स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं और आपका एडमिशन NIT Tirchy या NIT Allahabad में हो गया है, वहाँ पर आपका सीट कन्फर्म हो गया है, तो स्टूडेंट्स आपको 16 जुलाई तक, 16 जुलाई से पहले पहले या 16 जुलाई 5 बजे तक आपको क्या करना होगा, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको online reporting करना होगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, क्या करना होगा, online reporting करना होगा। इसके रिगार्डिंग NIT Tirchy की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है और NIT Allahabad की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। ये करना आपके लिए मैंडेटरी है। जी हाँ स्टूडेंट्स, ये करना मैंडेटरी है। बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि सर हम स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट करें, क्या हमें भी ये करना होगा? नहीं, जो स्टूडेंट स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको ये प्रोसेस फॉलो नहीं करना है, ये प्रोसेस फॉलो नहीं करना है। तो इस प्रोसेस में क्या करना होगा, NIT Allahabad की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके स्टूडेंट को किस तरह से online reporting करनी है, तिरछी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आपको किस तरह से online reporting करनी है, इसका पूरा डिटेल से हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहे स्टूडेंट्स, पूरा डिटेल से हम डिस्कस करेंगे online reporting को लेकर।
अगर आप भी CSIR NET का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो IFAS एजुटेक आपके लिए लेकर आया है बेहतरीन चीपेस्ट Crash Course। जी हाँ स्टूडेंट्स, अभी 50% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है स्पेशल ऑफर के तहत। अगर आपका सब्जेक्ट लाइफ साइंस है या केमिकल साइंस है या फिजिकल साइंस है या मैथमेटिकल साइंस है तो आज ही आप इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। और अधिक डिटेल लेना चाहते हैं और अधिक जानकारी इन कोर्सेज के बारे में लेना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखे हैं, आप चेकआउट कीजिए। अगर आप इंटरेस्टेड है तो अभी ज्वाइन कीजिए और रिजल्ट आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं।
तो स्टूडेंट्स सबसे पहले बात करते हैं NIT Tirchy के online reporting को लेकर के से क्या-क्या प्रोसेस हमें फॉलो करना है। तो जैसा कि स्टूडेंट आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये वाला नोटिफिकेशन आपको NIT Tirchy की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना है और ये प्रोसेस उन्हीं स्टूडेंट को फॉलो करना है जो स्टूडेंट स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट नहीं करें। हालांकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको NIT Tirchy अलॉट हो गया लेकिन वो स्पेशल राउंड को पार्टिसिपेट करें। तो जो स्पेशल राउंड पार्टिसिपेट करें उनको online reporting अभी नहीं करना है। उनको online reporting करने का जो डेट है वो 6 अगस्त के बाद आएगा। तो जिन स्टूडेंट को online reporting करना है वो ध्यान दीजिए प्लीज़ स्टूडेंट से। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट्स आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना है। क्या करना है आपको, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना है और इसकी लास्ट डेट कल है 16 जुलाई 5 बजे तक, उसके बाद आप नहीं कर पाएंगे। और कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के लिए आपको लिंक दे रखा है, जैसा कि स्टूडेंट आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं रेड कलर वाले अक्षर के नीचे। आपको ये रजिस्ट्रेशन आपको कहाँ करना है, आपको क्रोम ब्राउज़र में नहीं करना है, आपको केवल मोजिला फायरफॉक्स में ही आपको करना है। क्रोम ब्राउज़र में ओपन नहीं होगा, आपको ये फायरफॉक्स ब्राउज़र आपको डाउनलोड कर लेना अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो उसी में आपको ये ओपन करना है। और ओपन करके भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्या-क्या प्रोसेस फॉलो करनी है। इससे पहले कुछ डिटेल हम यहाँ पे देख लेते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है डॉक्यूमेंट अपलोड करने में या किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आती है, तब आपको स्टूडेंट्स यहाँ पे ईमेल दे रखा है, आप उनको ईमेल कर सकते हैं।
इसके साथ स्टूडेंट्स ये वाले डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, ये वाले डॉक्यूमेंट आपको क्या करने होंगे जी, अपलोड करने होंगे। ये स्कैनेड डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, जैसे आपने ccmn की ऑफिशियल वेबसाइट पे सीट मिलने के बाद अपलोड किए थे, वैसे ही अभी आपको ये करने हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं प्रोविजनल एडमिशन लेटर आपको डाउनलोड, डाउनलोड करके अपलोड करना है डायरेक्ट। इसके साथ जेम स्कोर कार्ड करना है आपको, और ओरिजिनल फ़ोटो आईडी प्रूफ, जैसे आपका आधार कार्ड है, वोटर आईडी है, ऐसा कुछ आपको सब पता है इनके बारे में, क्योंकि आप ccmn counselling complete कर चुके हैं। और डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है अगर आपके पास डीओबी सर्टिफिकेट नहीं है तो। और ओरिजिनल कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपके पास होगा अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है तो आपने बना लिया होगा पहले ही। और ओरिजिनल ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट नहीं है तो वो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, उसका भी अंडरटेकिंग लग जाएगा। ओरिजिनल माइग्रेशन नहीं है तो भी आपको लग जाएगा स्टूडेंट से। और जो तमिलनाडु के स्टूडेंट है उनको माइग्रेशन के किसी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। और ओरिजिनल आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट आपके पास होना ही चाहिए जो ccmn की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपने अपलोड किया था। यही आपके स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट है और आपके पास कोई डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है तो आप अंडरटेकिंग फॉर्म का यूज़ कर सकते हैं। और भी आप इंस्ट्रक्शन आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं स्टूडेंट से। बात करें इसकी फ़ीस को लेकर तो फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर टोटल फ़ीस जो है ना, आपका total fees sixty five thousand four hundred fifty rupees है। और एस सी एस टी वालों को सात हज़ार पाँच सौ रुपये कम कर देना है, यानी एस सी एस टी वाले बच्चों का ट्यूशन फीस नहीं लगता है, बाकी सारा फीस लगता है, बाकी सारा फीस लगता है। और आपका हॉस्टल में सारा जो खर्चा है वो इसमें आ चुका है, अलग से आपका कोई फीस नहीं रहने वाला, यही फीस आपको पे करना है। और इसको कब पे करना है इसका डेट आएगा, अभी आपको केवल रजिस्ट्रेशन करना है। और इसके बाद बात करते हैं कि हमें किस तरह से ओपन करना है। तो जैसा कि स्टूडेंट्स आप देख पा रहे हैं, जैसे आप इस लिंक को फायरफॉक्स वाले ब्राउज़र में ओपन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये वाली डिटेल वगैरह आपको सबमिट कर देना है, ये प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है। और इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो स्टूडेंट्स आप जो है मुझे कमेंट कर सकते हैं, या फिर जो आपको हेल्पलाइन के लिए ईमेल दे रखा है NIT Tirchy का, वो कर सकते हैं आप। इसके बाद बात करते हैं स्टूडेंट्स NIT Allahabad के online reporting को लेकर। तो स्टूडेंट इसका भी जो लास्ट डेट है वो कल ये सिक्सटीन जुलाई। तो इसके लिए स्टूडेंट्स आपको क्या करना होगा, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। क्या करना है आपको, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। और जैसे ही आपके ये अनाउंसमेंट वाला सेक्शन आ रहा है ना, अनाउंसमेंट वाला सेक्शन है, इस पे व्यू ऑल पे क्लिक कर दीजिए, व्यू ऑल पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप व्यू ऑल पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने M S C M Tech वाले स्टूडेंट्स के लिए एक नोटिफिकेशन आ रहा है न्यू एडमिशन के लिए, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे स्टूडेंट्स आप इस पर क्लिक करते हैं तब स्टूडेंट्स आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है और इसमें आप जो भी डिटेल आप लेना चाहते हैं, या ऊपर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आपको जो भी इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं वो आप रीड कर सकते हैं। और इसके बाद आप जो अंडरटेकिंग आपको बनाने हैं, इसके बाद इसके बाद क्या-क्या डॉक्यूमेंट हमें सबमिट करने हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। कितना फ़ीस आपको सबमिट करना है वो आप देख सकते हैं। और ध्यान रखिए अभी फ़ीस सबमिट नहीं करना है, आपको अगस्त में फ़ीस सबमिट करना है जब आपका फिजिकल रिपोर्टिंग होगा तब। अभी केवल आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसके साथ स्टूडेंट्स आपको लास्ट में यहाँ पर आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करके क्या करना है, आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है, एमएससी या एमटेक आपका जो भी है। उसके बाद में आपको अपना जेम रजिस्ट्रेशन आईडी या जेम रोल नंबर डालने हैं आपको, जिसमें आप एनरोलमेंट नंबर आप डाल सकते हैं और आपका नाम डालना है कैपिटल लेटर में, और ये आपको कोर्स चूज़ करना है। इसके बाद में आपको नेक्स्ट कर देना है, जो जो डिटेल आती है वो आपको फिलअप करके अपना प्रोसेस कंप्लीट कर देना। अगर आपको लॉगिन करने में या किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको ईमेल कर देना है। क्या कर देना है आपको, NIT Allahabad को ईमेल कर देना है।